स्वागत है दोस्तों अपने YouTube channel iTi Technical Course में। दोस्तों आज के ये पेपर फिटर का और सेकंड ईयर वाले स्टूडेंट का है। दोस्तों ये पेपर निमी पैटर्न से रिलेटेड क्वेश्चन पेपर है और आज का जो मॉड्यूल नंबर है वो थ्री है, यानी मॉड्यूल नंबर एक है सेमेस्टर थ्री का, और टॉपिक का नाम है असेंबली। दोस्तों अभी पूरा असेंबली के ही क्वेश्चन चल रहे हैं, आप लोग इसके पहले के असेंबली के क्वेश्चन नहीं देखे ज़रूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर है। ट्रेड का नाम फिटर है। आप लोग आईटीआई की तैयारी कर रहे हो तो आपको मालूम होना चाहिए कि आपका पेपर अगस्त से चालू है, उसके हिसाब से अभी से इतना पढ़ाई करना चालू कर दो कि CBT पेपर पे किसी भी प्रकार के डाउट ना हो। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना। चलिए आते हैं आज के फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, एक सौ ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इस गेज का नाम क्या है? आप लोगों को पास एक गेज दिख रहा है, what is the name of gauge, यानी आपको इस गेज का नाम बताना है। फाइनली अब आपको यदि मालूम होगा, क्योंकि आपने देखे होंगे, पढ़े भी होंगे, इस गेज का नाम क्या है। इसका राइट आंसर होगा बी नंबर, स्नैप गेज। इसका correct answer is a B number होगा, स्नैप गेज। जैसे अगला क्वेश्चन दिया गया है, ड्रिल गेज का उपयोग क्या है? What is the use of drill gauge. आपको बताना है कि ड्रिल गेज का यूज क्या है। ठीक, इसका राइट आंसर होगा ए नंबर, ड्रिल के व्यास की जांच करना। यानी जो ड्रिल के व्यास होती है, मोटाई होती है, उसको नापने के लिए हम लोग ड्रिल गेज का यूज करते हैं। करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे दिया गया है एक सौ तेरहवां नंबर, चिन्हित किए गए यक्स भाग का नाम क्या है? अब आपको ये बताना है कि इस डायग्राम पे यक्स से चिन्हित भाग का नाम क्या है। इसका राइट आंसर होगा लंबाई। ये जो चीज़ यहाँ से यहाँ की वो बता रहा है, ये और ये, ये लेंथ बता रहा है कि इसकी लंबाई कितनी है। Right answer A number correct हो जाएगा, लेंथ यानी लंबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे दिया गया है forty number, what is mark as X चिन्हित, यानी जो मार्क किया गया है यक्स से, आपको उस भाग का नाम बताना क्या है। ठीक, इसका राइट आंसर होगा ए नंबर होगा स्लिप गेज की ऊंचाई, यानी ये ऊंचाई हाइट बता रहा है कि कितनी हाइट है इस स्लिप गेज की। राइट आंसर होगा ए नंबर करेक्ट, यानी ये बता रहा है कि स्लिप गेज की हाइट कितनी दी गई है। अगला जैसे क्वेश्चन है देख लो, 115 नंबर, इस गेज का नाम क्या है? आपको एक गेज दिख रहा होगा, इस गेज का नाम बताना है। आप लोग टूल्स पूरे रट डालो, क्योंकि टूल्स से हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टूल्स के बारे में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। 115 नंबर के जो डी नंबर, इसका राइट आंसर होगा सेंटर गेज। इस गेज का नाम है centre gauge. What is the name of gauge? आपको इस गेज के बारे में बताना कि गेज का नाम क्या है। इस गेज का नाम है सेंटर गेज। अगला जैसे क्वेश्चन दिया है, what is the name of gauge, इस गेज का नाम क्या है। अब आपको ये भी बताना कि इस वाले गेज का नाम क्या है। अब आप लोग ऐसे बहुत सारे गेज यूज करते होगे अपने फिटर सेटर से रिलेटेड, ठीक। इस गेज का राइट आंसर होगा screw pitch gauge. Correct answer is a B number right होगा। नेक्स्ट दिया गया है what is the type of gauge, इस गेज का प्रकार क्या है। अब आपको ये जो गेज है कौन से प्रकार का गेज दिया गया है, इसका राइट आंसर होगा D number correct, anvil type thread snap gauge. जो anvil type thread snap gauge होता है यही गेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है what is the type of gauge, आपको बताना कि इस गेज का प्रकार क्या है, टाइप्स ऑफ गेज, प्रकार बताना है गेज का। इसका राइट आंसर होगा ए नंबर होगा डबल एंडेड प्लग गेज। इस गेज का नाम है double ended plug gauge. Double यानी दो साइड दिया गया है, एंडेड यानी प्लग गेज है ये। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि यक्स के रूप में क्या चिन्हित है, यक्स के रूप में क्या चिन्हित है, ये चीज़ देख लो, यक्स के रूप में क्या चिन्हित है। यहाँ पे दिया गया है यक्स और इस पार्ट का नाम पूछा गया है। आप लोग को मालूम होना चाहिए कि यक्स के रूप में जो चिन्हित है इसका नाम प्रोग्रेसिव प्लग गेज गो है, progressive plug gauge go, G O. अगला क्वेश्चन दिया गया है what is the gauge, या गेज क्या है। आपको बताना चाहिए इस गेज के बारे में, यानी ये गेज है taper plug gauge, taper plug gauge इसको बोलते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया what is the mark as X, इस गेज में यक्स के रूप में जो मार्किंग की गई है अब उसका नाम बताना है ये चीज़ को, ठीक। अब इसका जो राइट आंसर आ रहा बी नंबर करेक्ट आ रहा है, thread ring gauge no go, right answer B number correct होगा।
22 है, इस गेज का नाम बताना है फिर से। आज के सारे क्वेश्चन में गेज ही पूछा रहा, 10 क्वेश्चन गेज के बारे में बता दिया। अगला क्वेश्चन है what is the name of gauge, इस गेज का नाम क्या है? इसका राइट आंसर होगा thread plug gauge, thread plug gauge. Next question जिसे दिया गया है, शीतलन दर को तेजी से प्राप्त करने के लिए ऊष्मा उपचार में प्रयुक्त क्वेंचिंग मीडिया क्या है? करेक्ट आंसर बी नंबर होगा वायु। What is mark x, यानी ये जो एक्स के रूप में मार्क किया गया इस चीज का नाम बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा C number austenite. Next question जैसे दिया गया है 125, एल्बो और बैंड का कोण क्या है? What is the angle of elbow and bend that provide divergence, divergence. Right answer इसका ये होगा ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, 90 से 45 डिग्री। अगला क्वेश्चन है 126 नंबर, उन स्थानों में किस प्रकार के स्क्रू का उपयोग किया जाता है जहां लगातार हटाने और असेंबलिंग करना होता है? What type of screw are use in the place are frequent removed and assembling. जहां पे हटाते हैं और असेंबलिंग करना होता है वहां पे हम लोग किस टाइप के स्क्रू का यूज करते हैं? Right answer A number correct होगा, square head screw. Question number अगला दिया गया है, कोच निर्माण कार्य में किस प्रकार के नट का उपयोग किया जाता है? What type of nuts are use in coach building work. Right answer A number होगा स्क्वायर नट। कोच निर्माण के लिए हम लोग स्क्वायर नट का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, उस नट का क्या नाम है जिसका शीर्ष भाग बेलनाकार आकार और नीचे के भाग हेक्सागोनल आकार का होता है? Right answer D number correct होगा, कैंसिल नट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, which type of machine screw use in heavy duty assembly work. Heavy duty assembly कार्य में किस प्रकार के मशीन स्क्रू का यूज किया जाता है? राइट आंसर डी नंबर होगा, hexagon head screw.
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है 130 नंबर की बात कर लेते हैं। 130 नंबर है, लाइट असेंबली कार्य में किस प्रकार के मशीन स्क्रू का उपयोग किया जाता है? राइट आंसर होगा B number cheese head screw. Right answer is a B number correct होगा। दोस्तों 20 क्वेश्चन निमी पैटर्न के हो गए हैं, इसके आगे के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो मिलेगा, इसको आप लोग अभी रट के रखिए।